तो दोस्तो ये गाड़ी जो है जो बोलते हैं एक लाख वाली गाड़ी तो दोस्तो वही एक सावालाख वाली ये गाड़ी है जो कि आपको सबसे पहले आज दिखाएए तो दोस्तो अब मैं दिखाएता हूँ आल्टो की K10 खड़ी हुई है गुरूजी मोटरस पे तो भाईया इसका जो है model कितना है 2012 है तो दोस्तो अब आप देख सकते हो दिल्ली नंबर EcoSport खड़ी हुई है तो भाईया इसका model कितना है 2013 तो दोस्तो यह गाड़ी आप देख सकते हो रैड कलर में रेनॉल्ट की डस्टर खड़ी हुई है ये भी अगेन दोस्तो दिल्ली नंबर गाड़ी है तो भाईया इसका model नंबर कितना है 2012 है 2012 तो दोस्तो आप यहाँ पे आप देख सकते हो Honda City खड़ी हुई है जो की HR 51 नंबर रेजिस्टर्ड है गाड़ी इसका जो है model कितना है इस गाड़ी का? 2011 है तो Hello everyone, welcome back to the channel, this is Sharif and you are watching M.Sharif Vlog तो दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है M.Sharif Vlog की एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आज दुबारा से मैं आ चुक हूँ, Guruji Motors में जहाँ पे गाड़ीयों का नए इस्टोक खड़ा हुआ है और आज की जो गाड़ीयों की वीडियो है उसमें मैं आपको दिखाने वाला हूँ चोटे सिग्मेंट से लेकर बड़े सिग्मेंट की काफी सारी गाड़ीयां जिसमें के आपको यहाँ पे डस्टर भी मिलेगी, इको स्पोर्ट भी मिलेगी, जो के आप देख सकते हूँ, खड़ी हुई है और आपको वेगेनार वगेरा वो भी छोटे मोटल की भी गाड़ियां आपको सारी दिखाने वाला हूँ वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ये लाल कलर का बटन दबा के और उसके बखल में दबाना छोटी सी बेल आइकन जो के आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जाए सबसे पहले आपके पास और दोस्तों इन गाड़ियों से रिलेटेड आपके कोई भी सवाल होते हैं तो आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हो ये मेरी Instagram की IDR है आप मुझे इसकी तुरूप follow करके वहाँ पर आप मुझे कोई भी question पूछ सकते हो मैं गाड़ियों के बारे में आपको वहाँ पर reply करने की जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा और दोस्तों Instagram पर मैं आपको कहीं पर जाएं सूट करना होता है वहाँ की डिटेल भी शेयर करता हूँ और गाड़ियों की डिटेल भी वहाँ पर डालता हूँ तो दोस्तों अब इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और दिखाते हैं आपको Guruji Motors का स्टॉक तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाते हूँ Guruji Motors का स्टॉक जो कि यहाँ पर छोटी गाड़ियों से हम शुरू करने वाले है तो अब या सबसे पहले यह वाली जो गाड़ी वेगेनर खड़ी हुई है इसका मोडल नम्बर कितना है जोश्तों यह आप गाड़ी देख सकते है इसकी कंडिशन कैसी है और इस गाड़ी के तेखो टायर भी में दिखाएता हूँ आपको एक बार तो भेया अपने पास accidental गाड़ी तो नहीं होती है नहीं सर, accidental की पूरी गारंटी देती है पूरी गारंटी और पेपर अब इसके सारे पूरे हैं सारे मिलेंगे सर ठीक है, तो दोस्तों इसका interior देख सकते हो आप अंदर से वेगेनर का कैसा interior है यह देखो अंदर से आपको गाड़ी दिखाएता हूँ मैं और यह आपको देखो manual gear में मिल जाएगी यह गाड़ी और इसके आएक बार दिखाएता हूँ आपको seat cover seat cover कैसा है इस गाड़ी के देखो कपड़े के fitted seat cover है गाड़ी की condition आप देख सकते हो पूरी अंदर से interior तो आप पूछ लेते भाईया से इसके price के बारे में तो भाईया इसका जो asking price है वो कितना है एक लाग तीस हजार रुपे तो दोस्तो इसका asking जो price है वो है एक लाग तीस हजार रुपे तो भाईया वो negotiable हो जाएगा क्या मतलब आज हम बोल सकते हैं अगर हमारे चैनल का reference लेके कोई यहाँ पर आएगा तो यह गाड़ी उन्हें एक सवालाग के आसपास में एक लाग दस अजार में भी मिल जाएगी यह आप customer के उपर customer के उपर depend करता है तो दोस्तों अब आपको दिखायते हैं यहाप यह Hyundai की i10 खड़ी हुई तो भाईया इसका model कितना है 2010 model से 2010 है और यह कितनी चली हुई है गाड़ी यह चली है 44,000 और फस्ट ओनर है इसका फस्ट ओनर है यह petrol में है या diesel में है तो दोस्तों एक बार इस गाड़ी का देखो मैं आपको condition दिखायता हूँ गाड़ी की कैसी है condition यह आप देख सकते हो और यह इसके tire की condition भी आप देख सकते हो tire की condition कैसी है तो भाईया कोई गाड़ी accidental तो नहीं होती है आपके पास में और यह देखो इसके अंदर में music system लगा हुआ है और यह manual gear के साथ में मिलेगी और यह इसके जो कपड़े के fitted seat cover है इस गाड़ी के अंदर में condition आप देख सकते हो seat cover की और यह गाड़ी का complete view देख सकते है interior का आप कैसा है और एक बार मैं इसका rear view भी आपको दिखाएता हूँ इस गाड़ी का पीछे का जो rear view के ऐसा है गाड़ी का वो भी देख सकते हो आप Hyundai की है 1.2 लीटर में आपको मिल जाएगी और दिल्ली नमबर गाड़ी है यह तो भहिया से आप पूछते हैं इसके asking price के बारे में तो भहिया इसका asking price कितना है एक लाग पिछत्तर रुपे वो नेगोशेबल होगा नेगोशेबल है तो दोस्तों अब मैं दिखाएता हूँ ऑल्टो की K10 खड़ी हुई है गुरूजी पताली सारी काड़ी हुई है तो इस गाड़ी के एवरेज कितनी मिल जाती होगी तो दोस्तों 18-20 की एवरेज भी मिल जाएगी दिल्ली नमबर गाड़ी है कंडिशन आप देखी सकते हो फर्स्ट ओनर के साथ में मिल जाएगी पेपर इसके सारे कम्प्लीट मिल जाएगे अब मैं दिखाएता हूं उक बार इंटीरियर इसका अंदर से तो आप ये इंटीरियर देख सकते हो इस गाड़ी का बैशबोड वगेर देख सकते हो गाड़ी का कैसा है और दोस्तों ये इसके seat cover है seat cover भी आप देख सकते हो जो कर दो कपड़े के fitted इसके seat cover है ये देख सकते हो seat cover की condition आप अंदर से और एक बार इसका complete interior का view आपको दिखाएता हूँ गाड़ी का कैसा है अंदर से तो गाड़ी साफ सुतरी condition में आपको मिल जाएगी यहाँ पे अब भाईया से पूछ लेते हैं इसके price तो भाईया इसका asking price कितना है दो लाख रुपे दो लाख रुपे तो दोस्तो यह दो लाख रुपे में आपको गाड़ी मिल जाएगी Guruji Motors पे खड़ी हुई है काफी अच्छी condition में खड़ी हुई है और negotiable भी होगा यह price अब अगली गाड़ी आपको I20 दिखाएता हूँ जो की दोस्तो देख सकते हो हरियाणा 26 तो दोस्तो यह गाड़ी Guru Gram registered है तो आप देख सकते हो गाड़ी की condition कैसी है तो भईया इसका model number कितना है 2010 है सरर 2010 है और यह कितनी चली हुई है गाड़ी यह 35,000 चली है सर 35,000 किलोमेटर और इस गाड़ी का owner कितना है यह first owner है सरर तो यह petrol में है यह diesel में है चली पेट्रोल, CNG पेट्रोल और CNG मिल जाएगी condition आप देख सकते हो गाड़ी की एक बार मैं टायर की condition आपको दिखाएता हूँ टायर की condition कैसी है इस गाड़ी की और आप दिखाएता हूँ एक बार इसका interior अंदर से आपको तो दोस्तों इसका interior देख सकते हो गाड़ी का अंदर से dashboard वगएरा की condition आप देख सकते हो गाड़ी की और इसके black और brown के combination में आपको seat cover मिल जाएंगे जो की leather fitted seat cover है अच्छी condition में गाड़ी खड़ी हुई है manual gear के साथ में मिलेगी और music system इसमें company fitted लगा हुआ है यह complete इसका एक बार view देख सकते हो i20 का आप कैसा है आप पूछ लेते भाईया से इसके price के बारे में तो भाईया इसका asking price कितना है 2,25,000 रुपे 2,25,000 रुपे तो दोस्तों 2,25,000 रुपे reasonable सा price है भाईया negotiable हो जाएगा न वो भी तो दोस्तों negotiable भी हो जाएगा आप आते हो तो भाईया से आके deal को crack कर सकते हो तो दोस्तों आप आप देख सकते हो दिल्ली नंबर eco sport खड़ी हुई है Ford की जो की condition में एक बार आपको गाड़ी को दिखाजता हूँ कैसी लग रही है यह तो भाईया इसका model कितना है 2013 2013 model नंबर और यह कितनी चली हुई है गाड़ी यह चली है सर्थ 30,000 30,000 तो with service record मिल जाएगी है service record मिल जाएगी सर्थ और यह गाड़ी का owner कितना मिल जाएगा भाई अच्छी conditioner black color में खड़ी हुई है एक बार मैं आपको इसका interior दिखाएता हूँ अंदर से interior कैसा है इस गाड़ी का तो दोस्तों देख सकते हूँ interior इस गाड़ी का कैसा है और इसमें दोस्तों देखो company fitted यह music system लगा हुआ है इसके अंदर में और यह manual gear के साथ में मिल जाएगी कपडे के fitted इसके उपर seat cover लगे हुए है जो कि condition आप देख सकते हो seat की और एक बार मैं complete इसका interior का view दिखाएता हूँ आपको यह complete view है इसका और एक बार rear view दिखाना चाहूँँगा इस गाड़ी का मैं आपको rear view देखो देख सकते हो आप यहां पर जो कि EcoSport आपको मिल जाएगी Ford की दिल्ली नंबर गाड़ी है काफी अच्छी condition में खड़ी हुई तो दोस्तों जैसे मैंने आपको interior दिखाया EcoSport का आप भया से पूछ लेते हैं 2012 2012 और कितनी चली हुई है यह गाड़ी यह चली है बासट अट अजार किलो मीटर रन आप है और इसका owner कितना है First owner मिलेगा तो पेट्रॉल या डीजल में है यह तक डीजल में है यह तक डीजल में मिलेगी और भया पेपर इसके complete मिलेगे सारे तो दोस्तो पेपर भी इसके सारे complete मिल जाएंगे अब भया से पूछ लेते हैं भया इसका जो है यह average कितनी आती हो किस गाड़ी की 14 से 15 सर 14 से 15 किलो मीटर मिल जाएगी आपको तो दोस्तो 14 से 15 किलो मीटर average मिल जाएगी एक बार इसके टायर दिखाएता हूँ आपको मैं टायर की condition आप देख सकते हो गाड़ी की दोस्तो आप मैं आपको duster का interior दिखाएता हूँ अंदर से interior कैसा है इस गाड़ी का तो दोस्तो interior देख सकते हो आप गाड़ी का साफ सुतरी कंडिशन में खड़ी हुई है इसका dashboard दिखाएता हूँ सबसे पहले तो आपको dashboard कैसा है और इसके अंदर देखो music system touchscreen का music system है manual gear के साथ में मिल जाएगी और दोस्तो ये इसके देखो seat cover है तो कपड़े के fitted इसके seat cover मिल जाएगे जो कि आपको brown और cream color के combination में आपको इसके seat cover मिल जाएगे तो दोस्तो complete interior देख सकते है उस गाड़ी का रेनोल्ट की duster का अंदर से और अब मैं एक बार आपको rear view दिखाएता हूँ इस गाड़ी का rear view कैसा इस गाड़ी का तो ये दोस्तो rear view है इस गाड़ी का तो दोस्तो चार लाग पचास अजार रुपए इसका प्राइज है जो के negotiable है तो दोस्तो अब मेरे सामने यहाँ पर Toyota की Corolla खड़ी हुई है तो भाईया इसका model कितना है 2007 है कितनी चली हुई है गाड़ी ये चली है सर बहुत्तर अजार लग़ो 200,000 km और ये गाड़ी का ओनर कितना है बस्त ओनर है पेटरोल याल डीजल में है ये सर पेटरोल में है तो दोस्तो फ्योर पेटरोल में आपको मिल जाएगी गाड़ी की कंडिशन आप देख सकते हुऊ ये तो दोस्तो अंदर से दोस्तों आप यहां पर वेगेन और खड़ी हुइए आप देख सकते हो। प्रप मोटल में मिल जाएगी वेगेनार आपको जो कि दिल्ली नंबर गाड़ी है भाईया इसका मोटल कितना है यह 2011 है यह 2011 तो 2011 नंबर के साथ मैं खड़ी हुई है जिए कितनी चली हुई है गाड़ी अठावन हजार किलोमीटर रन अप है फास्ट टोनर के साथ में यह प्याइगी पेट्रोल और सी एंजी तो सी एंजी इसमें इसमें कंपनी फिटिट है जाएगी वेगेनार आप देख सकते हो कंडि परेज मिल जाएगी एक बार मैं आपको इंटीरियर दिखाएता हूं इसका अंदर से इंटीरियर कैसा है तो यह दोस्तों इसका इंटीरियर देख सकते हो आप और इसके अंदर भी देखो company fitted इसके अंदर में music system है और manual gear के साथ में है और blue color के इसमें जो है seat cover लगे हुआ कपड़े के जो seat cover है इसके उपर देख सकते हो गाड़ी के condition एक बार आप देख सकते हो पूरी अंदर की interior की condition कैसी है गाड़ी की और अब भैया से पूछ लेते हैं इसके price के बारे में तो भैया इसका asking price कितना है तो दोस्तो दो लाक रुपे इसका बड़ा reasonable सा price है asking जो के यहां पर रखा हुआ है आप आते हो भैया से बात करो negotiable rate में आपको यह गाड़ी मिल जाएगी तो दोस्तो आप यहां पर आप देख सकते हो Honda City खड़ी हुई है जो की HR 51 नंबर registered है गाड़ी जो कंडिशन आप देख सकते हो गाड़ी की तो भैया से पूछते है इसकी detail तो भैया इसका जो है model कितना है इस गाड़ी का कंडिशन आप देख सकते हो इस गाड़ी की फर्स्ट ओनर के साथ में नॉन एक्षिडिंटल कार आपको गुरुजी मोटरस में मिलती है सारी कंडिशन आप देख सकते हो इसकी एक बार मैं आपको अब इसका interior दिखाएता हूँ अंदर से interior कैसा है इस गाड़ी का तो दोस्तो यह Honda City का आप interior देख सकते हो यह dashboard आप देख सकते हो गाड़ी का और इसमें जो company fitted music system है जो कि आप देख सकते हो condition कितनी अच्छी है और manual gear के साथ में यह गाड़ी आपको मिलने वाली है और इसके जो है leather fitted seat cover है जो कि आप देख सकते हो condition अच्छी condition में गाड़ी आपको मिल जाएगी और यह complete आपको interior का एक बार मैं view दिखाएता हूँ इसका complete interior का view आप देख सकते हो गाड़ी का जो कि Honda City का एक बार मैं आपको इसका rear view भी दिखाना चाहूँगा गाड़ी का rear view कैसा है तो यह आप देख सकते हो गाड़ी Honda City S model आपको मिल जाएगी जो कि IVTEC model है HR number registered है यह गाड़ी condition एक बार गाड़ी की देखो आपको पूरी profile दिखाएता हूँ गाड़ी की condition कैसी है अब पूछ लेते हैं भाईया से इसके asking price तो दोस्तों आप मैं interior आपको दिखाए है Honda City का जो कि IVTEC top model में आपको मिल जाएगी तो भाईया इसका asking price कितना है गाड़ी का 3,50,000 तो दोस्तों गाड़ी है जो भी मैंने आपको दिखाई है यह वाली आज गयो गाड़ी दिखाई है और और भी जो गाड़ी आपको दिखाई है वो सारी negotiable price में आपको मिल जाएगी जो कि Guruji Motors पर खड़ी हुई है काफी अच्छी condition मिल जाएगी आप आओ भीया से deal को crack करो आके आपको अच्छे price में discount के साथ में यह गाड़ी आपको मिल जाएगी जैसे मैंने Guruji Motors का आपको stock दिखाई है जो कि छोटे segment की सारी गाड़ीयां दिखाई है जो कि एक लाग से तीन लाग तक के बीच में गाड़ीयों के price है जो कि काफी अच्छी condition में गाड़ीयां यहाँ पर खड़ी हुई है तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करना यह लाल कलर का button दबा के और उसके बगल में दबाना छोटी सी bell icon जो कि future में मैं कोई भी वीडियो डालू तो उसकी notification जाए सबसे पहले आपके पास और दोस्तो आपके गाड़ीयों से related कोई भी सवाल है या लोन से related कोई भी आपको finance related कुछ question है तो आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हो Instagram की IDR ही है आप मुझे वहाँ पर follow कर सकते हो वहाँ में आपके जल्दी से जल्दी reply देने की कोशिश करूँगा तो दोस्तो ऐसी है कार की वीडियो में जल्दी से आप से मिलता हूँ जब तक के लिए अपना खयाल रखें Take care bye bye Thank you for watching झाल